पिछले दिनों पैसेंजर ट्रेन के किराय में दोगुनी बढ़ होत्री हुई इससे पैसेंजर्स काफी नाराज है कुरुक्षेतर निजामुदीन पैसेंजर ट्रेन का किराया भी डबल हो गया है लोगों का कहना है कि पहले वो 25-30 रुपे में दिल्ली पहुंच जाते थे अब सीधा डबल किराय दे कर पैसेंजर ट्रेन में यात्री को दिल्ली पहुंचना पढ़ रहा है यात्रियों का कहना है कि जब से कोरोना काल शुरू हुआ है तब से उनका जीना दुभर हो गया है पहले तो कोरोना काल में काम धंदा चौपट हो गया और अब काम धंदे के लिए घर से बाहर निकलना पड़ रहा है तो इसके लिए उन्हें डबल किराया देना पड़ रहा है पॉपलिक को वैसे करोना काल में सबी लोगों के जो बैपार बैउसाय थे वो पूरे डाउन थे उसकाल में भी जो गरीब बंदे हैं जो दहारी करते हैं और उनको जाना है साधी विवाह में सबी परिवार में होते रहते हैं तो उनको बड़ी दिक्क्तें होती हैं डबल किराए में और समय पर भी नहीं लोग पहुंच पार है क्योंकि शादनों की भी कमी है और जो भी हैं तो उसमें डबल किराया है, सरकार को हम मानते हैं कि कुरोना काल में मुशीबितें जहलने पड़ी हैं, गाड़ियां बंद हैं, उनको भी घाटा लगा है, लेकिन आम पबलिक में भी बहुत मदद किया है, बहुत योगदान दिया है सरकार को, तो इस पर सरकार को भी शेयर ध् करने कर दिया है, तो लौकल बंदा है, जो डेली पेसंजर करने वाला बनदा है, और जो गरी बंदा है, वो उसको कैसे अफोड कर सकता है, अब यह देखिए, परले प्यंटी सी पर में जा सकता था, देली काम करने वाला बंदा वो बड़ी मुश्क्ट से कुजारा करता हो कुरुक्षेत्र के लोगों को अपनी रोजी रोटी के लिए दिलिया चंडिगर की और रुख करना होता है ऐसे में डबल किराया उनकी जेब पर भारी पड़ रहा है जो पहले ही पेट्रोल और डीजल और लपीजी सेलेंडर की बेतहाशा बढ़ती कीमतों से परिशान है पंजाब के सिटीवी चंडिगर के लिए कुरुक्षेत्र से अशोक यादफ की रिपोर्ट